हेलो, हाय, नमस्कार। मैं हूं शिल्पा और आपके अपने चहीते direct dial in show Eternal Health में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, Eternal Health में हम आपके लिए नई सीरीज लेकर आए हैं जिसका नाम है आरोग्य शक्ति। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि आरोग्य शक्ति के लिए वात, पित्त, कफ कितने ज़रूरी है। आज हम बात करेंगे उनके सटल काउंटरपार्ट्स के बारे में, जो हैं प्राण, तेजस, ओजस। इन तीनों शब्दों का अर्थ क्या है, क्या है इनका आरोग्य शक्ति से संबंध? ऐसे ही कुछ सवालों का जवाब जानेंगे हमारे आज के एपिसोड में। और ये जानकारी हमें उपलब्ध करवा रहे हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य doctor Pratap Chauhan.
Doctor Pratap Chauhan, आप और Ayurveda एक दूसरे का पर्याय बन चुके हैं। आपका सपना है कि हर घर में Ayurveda हो और इसी सपने को सच बनाने के लिए आप Ayurveda के प्रति पूर्णतः समर्पित होकर 40 से ज्यादा देशों में Ayurveda का प्रचार प्रसार कर चुके हैं और अनवरत इस कार्य में जुटे हुए हैं। आप लोगों की स्वास्थ्य समस्याएं, पर्सनल, ऑनलाइन कंसल्टेशन, कई क्लिनिक्स तथा आयुर्वेदिक वर्कशॉप्स के जरिए दूर कर रहे हैं। आपने भारत के कई शहरों के अलावा जीवा Ayurveda सेंटर की स्थापना विदेशों में भी की है। आपने कई आयुर्वेदिक डॉक्टर्स को ट्रेन किया है। जीवा Ayurveda सेंटर के साथ साथ आपने जीवा आयुर्वेदिक फार्मेसी की भी स्थापना की है, जिसमें आयुर्वेदिक दवाओं का निर्माण प्राचीन और आधुनिक आयुर्वेदिक विधियों को ध्यान में रखकर किया जाता है। आपने कई पुस्तकों का लेखन भी किया है, जिसमें बेस्ट सेलर्स, Eternal Health और Eternal ब्यूटी शामिल हैं। Ayurveda के क्षेत्र में आपके योगदान को देखते हुए आपको कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से नवाजा गया है। वर्तमान में आप जीवानंद कार्यक्रम के माध्यम से विश्व के लोगों को Ayurveda के साथ संतुलित और स्वस्थ जिंदगी जीने में मदद कर रहे हैं।
So let's welcome doctor Pratap Chauhan. नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी।
हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
And before we start the discussion, दर्शकों को बता देते हैं हमारा टेलीफोन नंबर।
जी बिल्कुल।
So friends, you can call us on zero one two nine four zero double eight one five two अगर आप चाहते हैं किसी भी समस्या का आयुर्वेदिक उपचार। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगी, ये जो बहुत भारी शब्द हैं प्राण, तेजस, ओजस, इनका अर्थ क्या है और इनका हमारे शरीर में क्या कार्य है?
जी। हम्म। अब ये जो विषय है प्राण तेजस ओजस, इसको भी समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्राण तेजस ओजस ये तीनों जो हैं वात पित्त कफ का ही जो है शुद्ध सार जिसको कहें, प्योर एसेंस, पॉजिटिव एसेंस है इनका।
हम्म हम्म।
मतलब ये दोष नहीं हो, ये कभी दूषित नहीं होते। थोड़ा सा डिफरेंस इसमें ये है कि वात पित्त कफ जब अपनी स्वस्थ अवस्था में होते हैं, नेचुरल फॉर्म में होते हैं, तो हम जो भोजन खा रहे हैं, जो हम Lifestyle कर रहे हैं, वो उन, उनसे भी तो पोषण मिलता है ना उसको।
हम्म हम्म। जी।
वात पित्त कफ भी तो पोषित होते हैं, न्यूट्रिशन मिलता है हमारे भोजन से।
हम्म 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 हम्म।
तो जब वो अच्छी तरह से जो है स्वस्थ रहेंगे और उनका पोषण अच्छा मिलेगा, न्यूट्रिशन अच्छा मिलेगा वात पित्त कफ को, तो उसी का जो एसेंस है, उसी का जो निचोड़ कहिए, उसका एक जूस कह लीजिए, उससे फिर प्राण, तेजस, ओजस भी नरिश होते हैं हमारे Body के अंदर, जो कि सूक्ष्म एनर्जी कह लीजिए, एक प्रकार की सूक्ष्म एनर्जी है जो वात के साथ कनेक्शन है प्राण का, और पित्त के साथ कनेक्शन है तेजस का, और कफ के साथ कनेक्शन है ओजस का।
हम्म हम्म। ओजस का।
ये तीन शक्तियां हैं। लेकिन क्योंकि जैसे वात पित्त कफ जब विकृत होते हैं, जब बिगड़ते हैं तो रोग पैदा करते हैं। प्राण, तेजस, ओजस जब बिगड़ते हैं तो वो डायरेक्टली रोग पैदा नहीं करते, इसलिए स्वास्थ्य से बहुत बड़ा संबंध है इनका।
हम्म हम्म।
क्योंकि जब जब प्राण कम होगा, प्राण शक्ति जो सूक्ष्म शक्ति है, अगर वो थोड़ी डिमिनिश हो गई, हमारे शरीर में कम हो गई, तो वात प्रकोपित हो जाएगा।
जी।
मतलब वात को स्वस्थ रखने के लिए प्राण की जो है उचित मात्रा बहुत आवश्यक है शरीर में।
हम्म हम्म।
इसी प्रकार से जब जब तेजस कम होगा तो पित्त का प्रकोप हो जाएगा। चाहे बेशक आप अपना भोजन वोजन ठीक कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर तेजस कम हो गया तो ऑटोमेटिकली पित्त बढ़ जाएगा, और ओजस अगर कम होता है तो कफ की वृद्धि हो जाएगी।
हम्म हम्म।
तो इसलिए इन तीनों को बरकरार रखना। आ, अब इससे थोड़ा सा और क्लियर होगा कि आजकल ऐसे कितने ही रोग हैं जिनको के डॉक्टर के पास जाते हैं, टेस्ट सब नॉर्मल है, कुछ पता नहीं चलता कि क्या कारण है।
हम्म हम्म।
तो ये जो बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है प्राण तेजस ओजस का, इसको थोड़ा सा विस्तार से मैं और बताना चाहूँगा कि किस प्रकार से स्वास्थ्य के साथ रिलेशन है इसका।
जी। हम्म हम्म। जी ज़रूर, इस फ़ोन कॉल के बाद।
जी।
हेलो,
हाँ।
नमस्कार जी, welcome to Eternal Health. आपका शुभ नाम,
राजीव बावने है सर मैडम।
कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं अमरावती जिले से बोल रहा हूँ मैडम।
प्लीज़ बताइए क्या समस्या है आपकी, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं।
मैडम मेरा ये तीन साल से छाती में बहुत दर्द हो रहा है ये।
हाँ जी।
सब सब दवाखाने करके चुका हूँ मैं मैडम।
छाती में बहुत दर्द होता है 2-3 साल
अच्छा,
हाँ हाँ हाँ।
से।
कि और काम क्या करते हैं आप?
कुक का काम करता मैं, कुक, ये खाना बनाने का।
अच्छा, खाना बनाने का काम करते हैं। तो दर्द जो छाती में होता है वो चलने फिरने पर होता है, ऐसे खड़े खड़े बैठे बैठे भी होता है?
हाँ। नहीं, कभी कभी ये सोते सोते भी होता है, कभी ऐसा फ्राई पान वगैरह चलाता ना मैं, उनसे भी होता है सर।
हाँ जी। तो उसमें आपने हार्ट का चेकअप वगैरह सब करा लिया है?
हाँ, वो वर्धा गया था सावंगी मेघे में, तो वहाँ पर डॉक्टर बोले हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है बोले।
अच्छा, तो आपको गैस होता है पेट में
हाँ हाँ, कभी कभी ऐसा गैस होता ना।
और जलन होता है, एसिडिटी?
हाँ, कभी कभी ये दो महीने पूर्वी ऐसा जलन होता पेट में ऐसा।
तो जो अगर हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है तो इसमें दो इसके मुख्य कारण हो सकते हैं।
हाँ।
एक तो पेट खराब होने से होता है, गैस या एसिडिटी हो तो कई बार चेस्ट के अंदर, छाती के अंदर दर्द हो जाता है उसकी वजह से।
हाँ। हाँ।
दूसरा कारण ये होता है कि जो आपकी जो छाती है उसकी जो मांसपेशियाँ हैं, जो मसल्स हैं, उनमें भी अगर कई बार आम जम जाए तो वो वहाँ एक प्रकार की जकड़न पैदा करता है आम जो है।
हाँ ना सर मैं हाँ हाँ।
तो दोनों कारणों को अलग अलग हमें ट्रीट करना पड़ेगा।
हाँ हाँ।
सबसे पहले तो आपको एक नुस्खा बताते हैं जिससे कि आपका पेट साफ रहेगा, एसिडिटी भी नहीं होगी, गैस भी नहीं होगी।
हाँ।
आप जो है बाज़ार से अविपत्तिकर चूर्ण ले लीजिए।
हाँ हाँ। हरी पत्ती का चूर्ण।
हाँ, अविपत्तिकर, विपत्ति होती है ना, उसके आगे अ लगा दीजिए, अविपत्तिकर चूर्ण। तो उस चूर्ण को जो है आप भोजन के पश्चात तीनों समय जब भी भोजन करते हैं तो वो सेवन करेंगे, सुबह भी, दोपहर को भी, रात को भी, तीनों टाइम।
हाँ।
दूसरी चीज़ जो है, चेस्ट के अंदर अपना थोड़ा सा तिल का तेल लेके गर्म करके उसकी मालिश करनी है रोज़।
हाँ।
और मालिश करने के साथ साथ जो है थोड़ा कमर में भी मालिश करिए, छाती में भी करिए, और साथ में थोड़ा गर्म पानी की कोई बॉटल लेके सिकाई करिए।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो ये जो मालिश करेंगे इससे वहाँ का जो आम जम गया है वो जो है मूव करेगा, वहाँ से दूसरी जगह चलेगा, पतला होके बाहर भी निकल जाता है।
हाँ।
कभी कभार अगर आप पसीना भी लें तो पसीने के रास्ते बाहर निकलेगा। और जो अविपत्तिकर चूर्ण है वो आपकी गैस और एसिडिटी दोनों को ख़त्म करेगा। और मुझे उम्मीद है कि एक महीने के अंदर ही आपको रिलीफ मिल जाना चाहिए, क्योंकि रोग पुराना हो गया आपका, दो साल पुराना शायद बता रहे हैं आप।
हाँ। नहीं ती, तीन साल हो गए सर तीन साल है।
हाँ, तो कम से कम एक महीना इसको ज़रूर सेवन करें और एक महीने में जो भी रिजल्ट आए आपको वो हमें बताएं।
तो हाँ।
लेकिन साथ साथ एक चीज़ और समझ लें कि चाहे वो आम की वजह से हो, चाहे गैस या एसिडिटी की वजह से हो, दोनों ही केसेस में हमें जो है अपना पाचन जो है वो ठीक रखना है।
हाँ।
इसलिए क्योंकि आप खुद एक कुक हो तो ज़्यादा तली चीज़ें मत खाइए। आपको मालूम है कौन सी तली चीज़ें होती हैं, ज़्यादा तली चीज़ें।
सर मैं ज़्यादा तेलकटपना नहीं खाता पर वो कभी कभी वो कस्टमर के लिए टेस्ट टेस्ट देखना पड़ता ना सर।
नहीं नहीं, टेस्ट देख लीजिए, पर थोड़ा सा टेस्ट करिए, ज़्यादा मत कर लीजिए टेस्ट।
हाँ सर।
<laughs> और दूसरा, चाय ज़्यादा नहीं पीनी आपको, चाय पीनी ही नहीं है, बल्कि चाय या लाल मिर्च, दही, खट्टा, तीखा, नॉन वेज ये नहीं खाना है बिल्कुल भी।
हाँ हाँ। हाँ।
सिंपल खाना खाइए एक महीने, लौकी, तोरी, टिंडा, पेठा, करेला, मूंग की दाल, परवल, खिचड़ी, दलिया, यही खाइए बस।
तो
एक महीने में आपका रिजल्ट मिलना चाहिए, बिल्कुल अच्छी तरह से आपको ठीक होना चाहिए।
सर नहीं नहीं।
देखिए, औषधि आप मंगा सकते हैं अपने यही नंबर पे आप फ़ोन करेंगे थोड़ी देर बाद तो आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगे और आप औषधि अपने घर पे मंगा के उसको यूज़ कर सकते हैं, आपको अवश्य लाभ होगा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
ठीक है जी?
हाँ मैम हाँ मैडम घर पर मांग सकते क्या अभी?
बिल्कुल बिल्कुल मंगा सकते हैं।
हाँ, मंगा सकते हैं। आप अभी फ़ोन कीजिए थोड़ी देर बाद इसी नंबर पे और आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।
ये
ठीक है जी?
ठीक है ठीक है ठीक है हाँ।
Thank you for calling, good bye.
हाँ गुड बाय।
तो डॉक्टर साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
तो प्राण, तेजस, ओजस मैंने समझाया कि वात, पित्त, कफ के ही सूक्ष्म लेवल के हैं और स्वास्थ्य के साथ बहुत गहरा संबंध है, क्योंकि अगर प्राण, तेजस, ओजस हमारे लो रहेंगे, उनकी जो है मात्रा कम रहेगी हमारे शरीर में, तो फिर बीमारी रहेंगे हम, फिर स्वस्थ नहीं रह सकते।
हम्म हम्म।
और इससे आगे जाएं तो स्वस्थ की परिभाषा हमने कई बार इस इस मंच से की है पहले भी। एक तो हमने की है प्रसन्न आत्मेंद्रिय मना, एक और जो है मैं परिभाषा देता हूँ कि स्व प्लस स्था, स्वस्थ मतलब स्व जमा स्था, स्व मतलब स्वयं, स्था मतलब स्थापित होना।
हम्म हम्म।
जब हम अपने आप में स्थापित हो जाएं उसको स्वस्थ बोलते हैं। यानी कि जब हम ये मालूम अपने आप को कराएं कि मैं आत्मा हूँ, ये मेरा शरीर है, ये मेरा मन है, ये टेम्परेरी है, जो स्पिरिचुअल रियलाइजेशन जिसको बोलते हैं, जिसको आध्या आत्म आत्मज्ञान जिसको बोलते हैं, आत्मा का ज्ञान जब हो जाए तब हम कहते हैं कि ये व्यक्ति स्वस्थ है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और आत्मा का ज्ञान जो है बिना प्राण तेजस ओजस के नहीं होता। आजकल मैं बहुत लोगों को देखता हूँ कि वो मंत्र कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं, मंदिर में भी जा रहे हैं, बड़ी बड़ी लाइनें मंदिरों में लगी हुई हैं, घर आकर के जंक फूड खा रहे हैं, चाय पी रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, प्राण तेजस ओजस को नष्ट कर रहे हैं बिल्कुल। तो कभी उनको रियलाइजेशन नहीं होने वाली है। बिना मतलब टाइम वेस्ट मत करो। इससे तो कहीं पार्क में जाओ, ताज़ा हवा लो तो प्राण की आपको नरिशमेंट होगी।
हम्म हम्म।
ताज़ा हवा लो, कहीं ताज़ी ताज़ी हवा लोगे तो उससे प्राण आपका पुष्ट होगा। कहीं जाकर एकांत में बैठ करके शांत रहो, मतलब मन को शांत रखो तो तेजस की पुष्टि होगी आपकी, क्योंकि तेजस जो है सूक्ष्म लेवल पर काम कर रहा है, हर चीज़ को पचाने का काम कर रहा है।
जी जी।
तो इसलिए मैं लोगों से निवेदन करता हूँ कि एसेंस को समझिए, सार को समझिए, बाहर ही उसमें मत जाइए। आज मैं देख रहा हूँ कि लोग इतने ज़्यादा एक एक तरह से लगता है कि धर्म की वृद्धि हो रही है हमारे देश में, धर्म बढ़ता जा रहा है, बड़ी अच्छी बात है, लोगों की आस्था बढ़ रही है, लेकिन आस्था के साथ साथ जो सार है उसको समझिए। तो Ayurveda में स्पष्ट लिखा है कि जिस व्यक्ति के अंदर प्राण शक्ति कम होगी, जिसके अंदर तेजस कम होगा, जिसके अंदर ओजस कम होगा, उसको स्पिरिचुअल रियलाइजेशन नहीं हो सकती, वो भगवान से कनेक्शन नहीं बना सकता। और इसीलिए लोग जो जाते हैं भगवान के पास, उनका कनेक्शन नहीं बनता।
हम्म हम्म।
वो भगवान से मांगते हैं, भगवान मेरे को नौकरी दिला दे, मुझे जो है बीवी दिला दे, मुझे TV दिला दे, इस तरह की बातें भगवान से करते हैं। तो भगवान भी देख के हंसते हैं, क्योंकि भगवान के पास ये चीज़ें नहीं हैं। भगवान के पास है जीव ज्योति प्रेम, ये भगवान के पास है, ये मांगो उनसे।
हम्म हम्म।
जीवा मांगेंगे तो प्राण मिलेगा, ज्योति मांगेंगे तो तेजस की आपकी बढ़ोतरी होगी, और प्रेम से ओजस की भी, इनका कनेक्शन है आपस में।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो जो तीन शक्तियां हमारी आत्मा के अंदर हैं और जो परमात्मा के अंदर तीन शक्तियां हैं, जीव, ज्योति और प्रेम, इनका कनेक्शन प्राण, तेजस और ओजस से है। बहुत विस्तार से मैंने समझाया। दर्शकों से मेरा यही निवेदन है कि प्राण, तेजस और ओजस को अगर आप अच्छी तरह से जो है नरिश करेंगे तो आपका वात पित्त कफ भी ठीक रहेगा, आपकी जीव ज्योति और प्रेम भी ठीक रहेगा, हर तरह से आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है।
<laughs> आपने वाकई बहुत सुंदरता से समझाया है।
जी जी बिल्कुल।
फिलहाल वक्त है एक ब्रेक का। तो दर्शकों, हमारा टेलीफोन नंबर है zero one two nine four zero double eight one five two. आप भी सीधे वार्तालाप कर सकते हैं Dr Chauhan के साथ। हमें कॉल कीजिए। फिलहाल हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन लौटेंगे बहुत जल्द। Don't go anywhere.
Welcome back to Eternal Health. मैं हूं शिल्पा और हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य Dr. Pratap Chauhan, जो कि दे रहे हैं आपकी समस्याओं का आयुर्वेदिक उपचार। बस देरी है तो आपकी फ़ोन कॉल की, हमें कॉल कीजिए on zero one two nine four zero double eight one five two. Doctor साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपसे पूछना चाहूँगी, क्या प्राण ऑक्सीजन है?
जी। देखिए, ऑक्सीजन नहीं है, लिटरली it's not oxygen. लगता है कि प्राण मतलब जो हम प्राण, जो प्राणवायु कहते हैं ना, लेकिन it is beyond that.
ब्रेथ।
उसका थोड़ा और डीपर जाएंगे, इसको समझने का प्रयास करिए। दर्शकों से मेरा निवेदन है, थोड़ा ध्यान दे के सुनिए। लाइफ फोर्स इसको कहते हैं, प्राण शक्ति हम बोल रहे हैं ना, लाइफ फोर्स जो हमें जीवित रखती है, तो वो ज़रूरी नहीं है कि केवल वो ऑक्सीजन ही है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
हर चीज़ के अंदर लाइफ फोर्स होती है जो हम खाते हैं, और कुछ चीज़ों में नहीं होती है। कुछ लिविंग चीज़ें होती हैं, कुछ नॉन लिविंग होती हैं। किसी में प्राण है, किसी में प्राण नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो हमें देखना यह कि जो भी हम इस शरीर के अंदर डालें वो हमारी प्राण शक्ति को नरिश करे। जैसे कि हम अगर ताज़ी हवा लें जिसमें कि शुद्ध ऑक्सीजन हो, अगर पॉल्यूशन है तो प्राण शक्ति कम है उसमें। अगर कभी पार्क में जाएं, फॉरेस्ट में जाएं, कहीं बीच पे जाएं जहाँ की ताज़ी हवा है, तो वो उसमें प्राण शक्ति बहुत अधिक मात्रा में है, तो हमें प्राण शक्ति चाहिए। इसी प्रकार से जो हम भोजन खाते हैं, <clears throat> भोजन के अंदर ये मैं आपको थोड़ा समझाऊंगा, एक फ़ोन कॉल ले लेते हैं अपना।
फ़ोन कॉल के बाद। जी। हेलो, नमस्कार जी, welcome to Eternal Health. आपका शुभ नाम?
मैं नमस्कार, मैं क़य्यूम पठान बोल रहा हूँ, बीड महाराष्ट्र से।
हाँ जी, बोलिए पठान साहब।
हाँ प्लीज।
अ, सर मैं आपका प्रोग्राम डेली देखता हूँ सर।
जी।
हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है सर। मेरा, मेरा एज थर्टी फोर है और मेरे दोनों आंखों का रेटिनल डीजनरेशन है। आ, तो इसके लिए मुझे आपसे कुछ उम्मीद है सर कि आप ज़रूर Ayurveda में कुछ ना कुछ बताएंगे और मैं अच्छा हो जाऊंगा।
देखिए, बहुत अच्छी बात है और हम अल्लाह से, अल्लाह ताला से यही प्रार्थना करते हैं कि आपके लिए कोई ऐसी हम दवाई बनाएं जिससे आपका रेटिनल जो डिजनरेशन है ठीक हो जाए।
हाँ सर।
वो इसलिए मैंने कहा भगवान का, ईश्वर का, अल्लाह का नाम इसलिए लिया है क्योंकि डॉक्टरों ने आपको बताया होगा कि ये रोग जो है लाइलाज है, इसका कोई इलाज नहीं है।
हाँ सर। हाँ सर।
जब रेटिना में डिजनरेशन हो जाता है तो उसको कहते हैं कि अब इसका कोई इलाज नहीं है।
हाँ सर। हम्म।
लेकिन हमारे यहाँ पर हम जो है भगवान, ईश्वर, अल्लाह को भी मानते हैं और हम ये मानते हैं कि असली जो है हीलर वही होता है, उसकी जब शक्ति हमारे अंदर आती है तो हमारे हाथ से वो ठीक हो जाता है।
हाँ सर।
तो आपको लगता है कि हमने ठीक किया, लेकिन असलियत में ठीक करने वाला वही होता है।
हाँ सर। हाँ।
और दूसरी जो शक्ति है हमारे पास वो है Ayurveda.
हाँ। हाँ।
तो Ayurveda ये कहता है कि जब तक किसी भी व्यक्ति में प्राण है तो उसमें प्राण है तो उसकी कोई चीज़ मरनी नहीं चाहिए।
हाँ।
जब तक लाइफ फोर्स है तो कैसे मरेगी चीज़? इसका मतलब आपके रेटिना के अंदर प्राण शक्ति नहीं पहुंच रही है या आपकी प्राण शक्ति जो है शरीर में कम हो गई है।
हाँ।
जो आप भोजन खाते हैं, जो आप ऑक्सीजन लेते हैं, जो आप आँखों से कान से सुनते हैं, ये सब के अंदर जो है लाइफ फोर्स होती है।
हाँ सर।
ये मैं इसी बारे में बात कर रहा हूँ, इसको ध्यान से सुनिएगा।
हाँ।
तो पहली चीज़ ये है कि आपको केवल प्राण शक्ति बढ़ाने का कार्य करना है। दूसरी चीज़ ये है कि जो वहाँ प्राण शक्ति क्यों नहीं पहुँच रही है, एक कारण तो ये हो सकता है कि प्राण शक्ति कम है आपके शरीर में। दूसरा ये हो सकता है कि प्राण शक्ति है लेकिन वहाँ पहुँच नहीं रही है क्योंकि कोई ब्लॉकेज हो गया है, कोई चैनल वहाँ ब्लॉक हो गया है, उसमें आम आ गया है या कोई टॉक्सिन्स आ गए हैं, तो उसकी सफाई करना ज़रूरी है। और जैसा आपने कहा, हमें बड़ी अच्छी लगी आपकी बात कि आपको उम्मीद है कि आप हमारे यहाँ से ठीक होंगे, तो आपकी उम्मीद को हम बरकरार रखेंगे और उस उम्मीद को हम बिल्कुल सच्चा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन निवेदन इतना ही है, क्योंकि रोग बड़ा मुश्किल है, नुस्खे से बात नहीं बनेगी, विस्तार से मैंने समझा दिया क्या करेंगे हम, लेकिन इसी नंबर पर किसी दिन आप बात करिए दिन में और डॉक्टर से बात करिए, हमारे पूरा रोग समझाइए।
हाँ सर।
रेटिना डिजनरेशन के काफ़ी सारे केसेस और भी हैं हमारे पास, रेटिनाइटिस के, पिगमेंटोसा के, इस तरह के जो रोग हैं आँखों के, उनके काफ़ी केसेस हैं।
हाँ सर। हाँ हाँ सर।
और अगर आपको समय मिलता है तो कम से कम सात दिन के लिए, दस दिन के लिए आप हमारे यहाँ आ जाइए, तो कुछ पंचकर्म करके शोधन भी करेंगे और नेत्र बस्ती करके आपके नेत्रों का पोषण भी हम करेंगे, तो उससे भी कुछ लाभ आपको मिलने की उम्मीद है।
हाँ।
ठीक है
ठीक है, thank you thank you very
ji.
ठीक है जी, हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए धन्यवाद।
much.
Good bye.
ठीक, thank you.
तो डॉक्टर साहब, आप प्राण शक्ति के विषय पर समझा रहे थे।
हाँ जी, तो मैं ये समझा रहा था कि देखिए जो भी चीज़ हम खाते हैं, जैसे लोग आजकल खाना खाते हैं, तो लोगों को बिल्कुल मालूम नहीं है कि भोजन हम केवल प्राण शक्ति को नरिश करने के लिए ही खाते हैं। मेनली हर एक भोजन में, मान लो आपने ब्रेड खाई, उसके अंदर प्राण शक्ति है, आपने कोई स्प्राउट्स खाए, उसमें प्राण शक्ति है, हर चीज़ में। अनफॉर्चुनेटली चिकन में नहीं है और नॉन वेजिटेरियन में नहीं है, क्योंकि उसमें प्राण ही नहीं है।
<laughs> जी।
आजकल लोग चिकन खाते हैं और पता नहीं क्या क्या खाते हैं, कितने जानवरों को खा रहे हैं, सारे मरे हुए जानवरों को खाते हैं। अब आप देखिए, कॉमन सेंस की बात है, जो चीज़ मरी हुई है उसको क्यों खाना है? डेड बॉडी को कोई खाता है? कितनी गंदी चीज़ है, और उसमें प्राण भी नहीं है। तो प्राण नहीं है तो किस लिए खा रहे हो? क्योंकि हमने पहले बताया, आज फिर बता रहे हैं कि अपनी त्वचा पर कोई ऐसी चीज़ मत लगाओ जो आप खा नहीं सकते। Don't put anything on your skin which you can not eat. क्योंकि क्या होता है कि जब आप उसको लगाएंगे तो त्वचा तो खा रही है ना उसको, जा तो अंदर ही रहा है ना वो।
जी, जी, जी।
तो अच्छी चीज़ लगाइए, जिसमें प्राण है वो लगाइए।
हम्म, हम्म।
तो इस प्रकार से जो प्राण है वो केवल ऑक्सीजन तक सीमित नहीं है, वो हमारे आहार में, हमारे जो है, जो जो भी चीज़ हम शरीर में अंदर डालते हैं, चाहे वो त्वचा के द्वारा डालते हैं, चाहे नाक से, चाहे कान से, सब चीज़ को जो है प्राण शक्ति उसमें होनी चाहिए। अगर प्राण नहीं है तो यूजलेस है, उसको केवल टेस्ट के लिए नहीं खाना है।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
टेस्ट क्या होता है? टेस्ट तो एक सेकंड का है, एक सेकंड के बाद जब भोजन यहाँ चला जाता है वो टेस्टलेस है। अगर किसी प्रकार से आप खाना अपना अंदर गले में डाल दें, जीभ को टच ना करें, तो कोई टेस्ट नहीं है उसमें, आपको कोई टेस्ट लगेगा ही नहीं उसमें।
हम्म, हम्म।
तो बेकार बेकार एक सेकंड के लिए हम क्यों अपने शरीर को नष्ट कर रहे हैं?
जी, जी।
चलो टेस्ट भी अगर चाहिए तो लेकिन प्राण तो होना चाहिए उसमें।
जी, बिल्कुल।
तो ये ऑक्सीजन नहीं होता, ये लाइफ फोर्स होती है जो प्राण।
जी, जी। अ, इसी के साथ तेजस के विषय पर आते हैं, तो आपसे पूछना चाहूँगी कि किन चीज़ों से तेजस पर जो है दुष्परिणाम होता है?
जी देखिए, तेजस जो है ये भी बड़ा अच्छा प्रश्न है और इसको मैं थोड़ा विस्तार से समझाना चाहूँगा कि तेजस अगर कम हो हमारे शरीर में तो बहुत सारे दुष्परिणाम होते हैं।
हम्म, हम्म।
तेजस मैंने समझाया कि तेजस वो शक्ति है जो सूक्ष्म लेवल पर पाचन करती है। पित्त जो है शरीर में पाचन करता है, तेजस उसी का जो है सूक्ष्म लेवल पर पाचन करता है। क्योंकि हम जो भोजन खाते हैं वो केवल मुंह से नहीं खाते हैं। हमने कितनी बार बताया है, आहार यति इति आहार।
जी।
हमारा मन भी तो खाता है ना, Mind कैसे खाता है?
हम्म, हम्म।
TV देखते हैं, म्यूजिक सुनते हैं, कुछ और नाक से सूंघते हैं, दिन भर कुछ ना कुछ चल रहा होता है, mental thought, this is food, continuously food जा रहा है अंदर।
hmm, hmm. जी, जी, जी।
लेकिन आप इमेजिन करिए कि अगर तेजस बेचारा कितना कितना खाना पचाएगा तो वो अपच हो जाता है, वहाँ हाजमा बिगड़ जाएगा आपका।
हम्म, हम्म।
अगर तेजस कमज़ोर होगा तो हाजमा, मेंटल हाजमा बिगड़ गया आपका, और हाजमा बिगड़ता है तो क्या बनता है?
जी, जी। आम बनता है।
आम बनता है। तो मेंटल आम बनेगा और क्या होगा, जैसे पेट में गैस बनती है ना, पेट में गैस बन जाती है और लूज मोशन लगते हैं और कब्ज़ हो जाती है, इसी प्रकार से आपको मेंटल गैस बनेगी, Mind में गैस बनेगी।
जी। हम्म, हम्म।
कई बार लोग आते हैं हमारे पास, कहते हैं जी Mind में ना ऐसा लगता है कि कुछ फॉग जैसा हो गया है, फॉगी फॉगी Mind है, कुछ क्लियर नहीं है, तो ये मेंटल गैस है।
प्रेशर आता है। जी। हम्म, हम्म।
और किसी किसी को मेंटल डायरिया हो जाता है, जैसे दस्त लगते हैं ऐसे Mind में दस्त लगते हैं।
जी, जी।
उसका जैसे कि एक बीमारी होती है उसको कहते हैं OCD, obsessive compulsive disorder.
ओह! Obsessive compulsive disorder.
तो वो क्या करते हैं लोग, बार बार हाथ धोते हैं, बार बार, जैसे बार बार टॉयलेट जाते हैं ना, तो वो बार बार हाथ धोते रहते हैं, हर पाँच मिनट में हाथ धोएंगे, हर चीज़ को धोते रहेंगे।
जी। हम्म, हम्म।
तो ये मेंटल डायरिया हो गया, क्योंकि उनका तेजस कम था और निरंतर वो भोजन खाते रहते हैं, तो वो डायरिया लग जाएगा, पचेगा नहीं। इसी तरह से मेंटल कॉन्स्टिपेशन भी हो जाती है, ब्लॉक हो जाता है आदमी।
हम्म, हम्म।
कई लोग देखे होंगे आपने, बिल्कुल शांत हो जाते हैं, डॉक्टर कह देते हैं इसको कुछ हो गया, स्किज़ोफ्रेनिया हो गया। कुछ लोग सुसाइडल हो जाते हैं, वो मतलब किसी से बात नहीं करते और वो सुसाइड करने की कोशिश करते हैं।
हम्म, हम्म।
ये आपकी मेंटल कॉन्स्टिपेशन हो गई है। तो इस प्रकार से देखिए कितना अच्छा ये विस्तार से समझाया गया है।
जी, जी।
अब आज जो ये लोग इस तरह की बीमारियों से परेशान हैं कि जैसे कि ओसीडी है या डिप्रेशन है या सुसाइडल थॉट्स आती हैं या किसी को स्किज़ोफ्रेनिया हो गया है, उसका इलाज ही नहीं है कोई।
हम्म, हम्म। जी, जी।
मॉडर्न Medicine में कोई इलाज नहीं है, केवल टैबलेट खिलाते हैं जिससे कि मरीज़ सो जाता है कुछ देर के लिए। लेकिन यहाँ Ayurveda में इलाज है। हम लोग तेजस को बढ़ाने का प्रयास करते हैं, तेजस को बढ़ाते हैं, शारीरिक लेवल पर भी जो डैमेज हुआ है ब्रेन के अंदर या नर्वस सिस्टम में, उसको भी रिपेयर करते हैं।
जी।
लेकिन सूक्ष्म लेवल पर इसका अगर हम जाके इलाज करते हैं तो ठीक हो जाते हैं मरीज। हमारे पास हज़ारों पेशेंट आते हैं ऐसे रोगी जिनको ये बीमारियां हैं और ठीक होके जाते हैं, क्योंकि हम इस प्रकार से इलाज करते हैं जैसा कि Ayurveda में लिखा हुआ है।
जी। जी, जी, बहुत बढ़िया बात बताई आपने डॉक्टर साहब।
जी।
और इसी के साथ वक्त है एक ब्रेक का।
जी बिल्कुल।
तो दर्शकों, हमारा फ़ोन नंबर है zero one two nine four zero double eight one five two. आप भी कर सकते हैं Dr Chauhan से डायरेक्ट बात। हमें कॉल कीजिए। See you after a short break. Eternal Health में मैं शिल्पा एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। I am sure कि आप लोगों को हमारा ये एपिसोड बहुत पसंद आ रहा होगा, क्योंकि हम आपको बता रहे हैं प्राण, तेजस और ओजस के बारे में। साथ ही साथ हम कर रहे हैं आपकी समस्याओं का आयुर्वेदिक समाधान दूरभाष के माध्यम से। तो कॉल कीजिए हमें on zero one two nine four zero double eight one five two. Doctor साहब, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
और अब आपसे पूछना चाहूँगी ओजस के बारे में कि ओजस का निर्माण कैसे होता है और उसके क्या फंक्शंस हैं।
जी। देखिए, बहुत ये भी अच्छा प्रश्न है, ये बड़ा अच्छा टॉपिक है, it's one of my favourite subject, क्योंकि इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। इवन आयुर्वेदिक जो हमारे जो डॉक्टर्स होते हैं या और आयुर्वेदिक स्टूडेंट्स होते हैं, आयुर्वेदिक कॉलेजेस में भी ये इतना कवर नहीं होता, क्योंकि ये जो प्राण तेजस ओजस, ये Ayurveda योग और हमारे शास्त्रों से निकाला हुआ एक ये जो कॉन्सेप्ट है, इसको मैंने Health के साथ जोड़ा है।
जी। जी, जी। हम्म।
तो ओजस जो है, ओजस का डिस्क्रिप्शन डेफिनेटली मिलता है Ayurveda में, लेकिन प्राण तेजस का इतना डिस्क्रिप्शन ज़्यादा नहीं मिलता।
जी।
ओजस के बारे में लिखा है Ayurveda में कि जो भी हम भोजन खाते हैं वो जब पच जाता है, पूर्ण रूप से जब पच जाता है, तो उसके बनते हैं धातु, सात धातु बनते हैं, काफ़ी बार हम बता चुके हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और ये धातु जब बन जाते हैं अच्छी क्वालिटी के, इनका जो एसेंस, इनका जो सार है, उसको कहते हैं ओजस। अब यहाँ पर केवल फिजिकल फूड नहीं लेते, जब भी हम भोजन शब्द का प्रयोग करते हैं वो केवल हमारा ये फिजिकल फूड नहीं है, जो हम मेंटल फूड भी जो हमारा है या सेंस, सेंसुअल फूड जो हमारा इंद्रियों के द्वारा जो भोजन कर रहे हैं, जिसको कि तेजस पचाता है, वो भोजन भी अल्टीमेटली ओजस में कन्वर्ट होता है।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
तो दोनों जगह हमें ध्यान रखना है कि अगर ओजस अच्छा बनाना है तो दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
आपको भोजन जो है अच्छी क्वालिटी का चाहिए जिसमें न्यूट्रिशन हो, और दूसरा आपकी अग्नि जो है, जठराग्नि जो उसको पचाएगी, वो अच्छी क्वालिटी की हो। क्योंकि कहीं भी गड़बड़ हुई, अगर अग्नि आपकी अच्छी रहेगी और आपका भोजन जो है बेशक अच्छी लो क्वालिटी का हो तो उसमें खराबी आएगी, क्योंकि अग्नि तो अच्छी है, क्वालिटी नहीं है उसमें, तो ओजस कम हो जाएगा।
जी जी। जी।
या अग्नि आपकी मंद हो गई है, क्वालिटी बहुत अच्छी है, इतने मेरे को कई बार मैं विदेशों में जाता हूँ तो मेरे को कुछ लोग मिलते हैं अमीर, very rich people, celebrities type के लोग, जैसे हॉलीवुड स्टार्स टाइप के, तो वो जब मिलते हैं वो टोटल ऑर्गेनिक फूड खाते हैं, कोई जंक फूड नहीं, कोई केमिकल नहीं, ऑर्गेनिक, लेकिन वो भी बीमार हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं पूछता हूँ भाई आप क्यों बीमार हो, आप तो बिल्कुल अच्छा खाना खाना खा रहे हो। तो उसमें क्या है कि quality is good but Agni is low, तो वो उसको पचा नहीं पाते, तो ओजस नहीं बनता, धातु भी नहीं बनते, तो बीमारियां आती हैं।
ओ। जी।
तो दोनों चीज़ों का ध्यान रखना है, quality of food should be good, Agni should be good.
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसी तरह से मेंटल लेवल पर आ जाइए, quality of food should be good, what you watch, what you hear, garbage नहीं सुनना है, जंक नहीं सुनना है, राजसिक तामसिक नहीं सुनना है, हम जो सात्विक की बात करते हैं, और आपका तेजस भी अच्छा होना चाहिए ताकि उसको पचा सके हो। तो तब आपके ओजस का पोषण होता है, निर्माण होता है इस प्रकार से। और दो प्रकार का ओजस Ayurveda में लिखा गया है।
जी, वो क्या है जानेंगे इस फोन कॉल के बाद।
जी।
हेलो, नमस्कार जी, welcome to Eternal Health.
हाँ जी।
आपका शुभ नाम?
Sahib Singh Chauhan, I am MLA Delhi.
हाँ जी।
हाँ जी नमस्कार,
जी नमस्कार।
बताइए जी।
हाँ, Chauhan साहब, मैं साहिब सिंह Chauhan हूँ, विधायक दिल्ली, चार बार विधायक हूँ, मैं चीफ व्हिप हूँ अपोजिशन का इधर दिल्ली में।
अच्छा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। बताइए क्या समस्या?
तो आप, आपका ना TV पर देखा था, तो मेरा ग्रैंडसन है, छह सात साल का है, उसको व्हीट की एलर्जी है।
जी जी। अच्छा, वीट एलर्जी कितनी, छः सात साल की उम्र बताई आपने?
हाँ, छह सात साल की उम्र है जी।
देखिए इस डिजीज़ को जो है सीलियक डिजीज़ बोलते हैं डॉक्टर लोग इसको, और आजकल काफ़ी मेरे पास पिछले करीब दो तीन साल में मैं कहूँगा पचास साठ ऐसे केसेस आ चुके हैं जो छोटे बच्चों में मैं देख रहा हूँ।
जी जी। जी।
बड़ी अजीब सी बात है, आज से दस साल पहले, पंद्रह साल पहले मेरे पास इसी रोग के पेशेंट आया करते थे अमेरिका से, लेकिन अभी भारत में भी ये बीमारी आ रही है।
जी जी। जी जी।
और कहीं तक मैं जो समझता हूँ उसका मूल कारण यही है कि हमारा जो खान पान बदल रहा है, हमारे भोजन में जो फर्टिलाइजर्स और ये केमिकल्स जो आ गए हैं, इससे क्या हो रहा है कि हमारा जो पाचन संस्थान है, हमारे जो गेहूं पचाने की जो शक्ति है वो बिल्कुल कम होती जा रही है।
जी। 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 जी।
तो ये तो मैंने समझाया आपको रोग के बारे में, लेकिन इसका इलाज जो है Ayurveda में जब हम इसका इलाज करते हैं तो हम इस तरह से करते हैं कि जो जठराग्नि है, जो पाचक अग्नि है बच्चे की, जो डाइजेस्टिव फायर जिसको बोलते हैं, उसको लगभग तीन चार महीने पहले दवाइयाँ खिलाएंगे।
जी। जी। जी।
जब तीन चार महीना वो दवाई खा चुका होगा तब उसको धीरे धीरे गेहूं खिलाना शुरू करेंगे और मुझे उम्मीद है कि छः आठ महीने में ये रोग बिल्कुल जड़ से चला जाएगा।
जी। जी।
तो आप तो बड़े हमारे रिस्पेक्टेड मेंबर हैं, मेंबर ऑफ विधानसभा, हमारी दिल
हाँ जी। मैं समझता हूँ बहुत बहुत मैसेज जाएगा ऑल ओवर दिल्ली।
उसके लिए थोड़ा जो ना ये नंबर जो हमारा आता है इसी पर आप एक बार फ़ोन करके अपॉइंटमेंट ले करके फिर हम मुलाकात करते हैं, बच्चे को चेक भी करेंगे, उसकी रिपोर्ट भी सारी ले आना, और मुझे उम्मीद है कि आपके बच्चे को हम बिल्कुल ठीक करेंगे।
जी जी। जी जी।
ठीक है जी।
मैं मैं यही चाहता हूँ फिर कहीं किसी तरह से आपसे बातचीत हो जाए ना जी, आपको दिखा दूँ मैं पर्सनली।
डेफिनेटली आपको आपकी समस्या का समाधान मिल जाएगा। हमारे कार्यक्रम में फ़ोन करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.
Thank thank you, thank you, thank you, nice of you.
जी, तो ओजस की बात कर रहे थे।
तो डॉक्टर साहब, दो टाइप के होते हैं, आप बता रहे हैं।
हाँ, दो, जब ये बना ओजस तो दो प्रकार का ओजस शरीर में होता है। एक को बोलते हैं पर ओजस, जो कि हमारे हृदय में होता है और उसकी मात्रा जो है आठ बिंदु लिखी है। वो ओजस अगर कम हो जाए तो आदमी के प्राण चले जाते हैं, मतलब आदमी की डेथ हो जाती है। और दूसरा होता है अपर ओजस, जो ये पूरे शरीर में हमारे भ्रमण करता है। हमारी इम्यूनिटी पावर ओजस से बनती है। हमारी मानसिक शक्ति जो मेंटल पावर, कुछ लोग देखा होगा आपने बहुत Mind के स्ट्रांग होते हैं, कुछ बड़े कमज़ोर होते हैं, ये ओजस की वजह से।
हम्म, हम्म।
और कुछ लोग जो है जो तत्व ज्ञान या आत्मज्ञान में जो आगे बढ़ते हैं वो भी ओजस की वजह से होता है। जिसमें ओजस कम होगा उसको भी भगवान समझ नहीं आएंगे, वो भी ये ऐसे ही चक्कर लगाते रहेंगे मंदिरों में कि कुछ भगवान कुछ हमें दे दे। और जिस तरह से आज आप देख रहे हो कि हमारे धर्म को कोई दूसरा ही रूप दे दिया गया है टोटल।
जी।
तो ओजस जो है अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। और इसका एक, जैसे मैंने समझाया आपको, तो एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अगर भोजन अच्छी क्वालिटी का है, अग्नि अच्छी है, तो धातु अच्छे बनेंगे और ओजस अच्छा बनेगा।
जी।
लेकिन अगर भोजन आपका बैड क्वालिटी है, जंक फूड है, प्राण नहीं है, उसमें कोई शक्ति नहीं है, या आपकी अग्नि कमज़ोर है, तो दोनों केसेस में क्या होगा, Indigestion होगा।
जी।
Indigestion होगा तो क्या बनेगा, आम बनेगा, तो फिर ओजस नहीं बनेगा।
आम बनेगा।
तो एक चीज़ जो मैं बताना चाह रहा हूँ कि आम और ओजस ये दोनों एक दूसरे के विपरीत होते हैं।
नहीं बनेगा।
जब जब शरीर में आम बनेगा इसका मतलब ओजस कम हो रहा है वहां पर, इनवर्सली प्रोपोर्शनल।
जी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल।
तो एक कम ज़्यादा होगा तो दूसरा कम होगा।
जी, जी।
इसी प्रकार से जब हम कोशिश करते हैं कि हम बार बार जो है निवेदन करते हैं अपने दर्शकों से कि भाई आम को मत बनने दो, तो हमारा कहीं छुपा हुआ एक ध्येय, उसमें एक एम ये होता है कि आपका ओजस बढ़ जाएगा।
जी, जी।
क्योंकि जब जब आप आम को पचाएंगे, आम को साफ करेंगे, तो ऑटोमेटिकली ओजस बढ़ेगा। क्योंकि जब आम नहीं होगा तो भोजन पच करके धातु बनेंगे, धातु बनने के बाद ओजस बनेगा। और आप देखेंगे कि Ayurveda में मुख्य रूप से जब हम चिकित्सा भी करते हैं, काफ़ी सारी चिकित्सा इन्हीं दो चीज़ों पर फोकस होती है कि हम आम को नष्ट कर रहे होते हैं या आम ना बने उसका प्रयास कर रहे होते हैं, और इधर हम ओजस को बढ़ाने के लिए औषधियाँ दे रहे होते हैं। क्योंकि ओजस ही हमारी इम्यूनिटी पावर है, ये मैंने अभी बताया।
रोगों से लड़ने की शक्ति हमारी ओजस है मुख्य रूप से, और यही शक्ति जो है हमें रोगों से दूर रखती है।
जी। हम्म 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 हम्म।
तो आम जब तक Body में बना रहेगा तो तब तक ओजस भी कम रहेगा।
जी।
तो इसलिए हम बार बार आपसे यही कहते हैं, फिर मैं निवेदन करूंगा कि आप जो है अपना भोजन शुद्ध करें, अपनी वायु शुद्ध करें, अपना जो है विचार शुद्ध करें, अपना आचार शुद्ध करें। आचार का भी फ़र्क पड़ता है। Ayurveda में एक ये भी लिखा है, ओजस बढ़ाने के लिए एक बड़ा अच्छा एक लिखा है आचार रसायन।
जी।
रसायन मतलब वो सब फार्मूले जो ओजस बढ़ाते हैं हमारे शरीर में। यद जरा व्याधि नाशनम तद रसायनम, जो बुढ़ापे और ओल्ड एज को ख़त्म करे उसको रसायन बोलते हैं। मतलब जो ओजस बढ़ाए और आपको जवान बनाए रखें, तो एक रसायन उसमें लिखा है आचार रसायन, मतलब आचरण। अगर आप जो है झूठ नहीं बोलते हैं, आप चीटिंग नहीं करते, आप दूसरों की सेवा करते हैं, मतलब हेल्प करते हैं दूसरों को, सबसे प्यार करते हैं, सभी प्राणियों पर दया कंपैशन करते हैं आप, तो इससे भी ओजस बढ़ता है।
हम्म हम्म। जी।
और ये बड़ा साइंटिफिक है, क्योंकि अगर आप ईर्ष्या करेंगे, द्वेष करेंगे, क्रोध करेंगे और आप लोभ लोभ में रहेंगे, अटैचमेंट में रहेंगे, तो डेफिनेटली उससे क्या होगा, आम बढ़ेगा, मेंटल आम बढ़ेगा ना, मेंटल आम बढ़ेगा तो ओजस कम होगा।
हम्म हम्म। जी। हाँ जी। हम्म हम्म।
तो ये बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन Ayurveda में इसका ओजस का दिया हुआ है।
डॉक्टर साहब, एपिसोड का वक्त समाप्त हो रहा है, तो प्लीज़ जल्दी से कोई विशेष टिप्पणी दे दीजिए।
देखिए, आज तो मैंने बड़े विस्तार से प्राण तेजस ओजस की बात की है, तो दर्शकों से मेरा यही निवेदन है कि कुछ भी चाहे हो जाए, आपको अपनी प्राण शक्ति, अपना तेजस जो सूक्ष्म लेवल पर जो पाचन करता है, और अपना ओजस, इन तीनों शक्तियों को खूब नरिश करना है, पोषण करना है, क्योंकि अगर ये उचित मात्रा में रहेंगी शरीर में तो आपके वात पित्त कफ बिल्कुल बैलेंस रहेंगे, आपको कोई रोग नहीं आएगा। और यही हमारा तात्पर्य है जब हम कहते हैं कि आरोग्य शक्ति को हमें बाहर निकालना है, तो हम इन्हीं चीज़ों की तरफ संकेत करते हैं आपको, क्योंकि ये चीज़ें जब ठीक रहेंगी तो ऑटोमेटिकली आपके अंदर एक पावर ऐसी रहेगी कि आप आरोग्य रहेंगे, आप निरोगी रहेंगे, आपको कोई रोग नहीं आएगा।
Thank you very much doctor साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you जी।
सो फ्रेंड्स, एपिसोड समाप्त होने के बाद भी आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नोट कर लीजिए हमारा पता: जीवा Ayurveda, जीवा मार्ग, सेक्टर 21 बी, फरीदाबाद, हरियाणा, पिन 121001, इंडिया। हमारा ईमेल आईडी है info at jiva dot com। हमारी वेबसाइट है www.jiva.com। हमारा फ़ोन नंबर है zero one two nine four zero double eight one five two. Friends, संतुलन ही संसार का नियम है, इसलिए संतुलित आहार, विहार और विचार को अपनाइए और आरोग्य शक्ति को बढ़ाइए, प्राण, तेजस और ओजस को बढ़ाइए। तो कर लीजिए ये इरादा, कर लीजिए अपने आप से ये वादा, किसी भी चीज़ से ज़्यादा आप रखेंगे ख्याल अपनी सेहत का। इसी संदेश के साथ मैं शिल्पा आपसे लेना चाहूँगी विदा। हमारी कामना आपका आनंदमय जीवन। गुड बाय, नमस्कार।